मैं तुमको बता दूँ कि मेरे छः से सात एग्जाम ऐसे निकले हैं जिनमें फिजिकल था और उन फिजिकल के कारण ही मैं आज यहाँ पर बैठा हूँ और अभी भी एग्जाम के मतलब यहाँ पर देखो ये हमारा जो क्वेश्चन पेपर है इकतीस तारीख की सेकंड शिफ्ट का, ठीक है? और ये रही उसकी ओ एम आर जो मैंने यहाँ पर फिल कर दी है ताकि आपको यहाँ पर देख सके, ठीक है? क्या मतलब ऐसी पढ़ाई का जब आप वहाँ पर सही नहीं कर पा रहे हो, ऐसे छोटे मोटे क्वेश्चन जो कि बहुत ही आसान होते हैं, मतलब बहुत दुख होता है। हेलो गाइस, तो कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ सभी भाई मेरे मस्त होंगे और मज़े से अपने आने वाले एग्जामों की तैयारी में लगे होंगे। तो यहाँ पर भविष्य भाई मेरे पास मैसेज कर रहे थे कि यार आपके कितने नंबर बने, आपने जब एग्ज़ाम दिया है तो आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे हो? तो यार मेरा वीडियो बनाने का बस एक ही कारण था कि मैं, मेरा तबीयत थोड़ा अभी ख़राब था, मेरे को फीवर आ रहा था, ठीक है? और मुझे अभी थोड़ा एग्ज़ाम की तैयारी भी करना है, क्योंकि यार अभी जब एग्ज़ाम देने गया, इतनी कठिनाइयों के बाद एग्ज़ाम देने गया, यहाँ पर सीट नहीं मिलती, आपको पता है ट्रेनों में कितनी भीड़ होती है। आप जाते हो इतनी परेशानियों के बाद वहाँ पर स्टेशन पर रात गुजारते हो, उसके बाद आप एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँचते हो, ठीक है? और जब एग्ज़ाम देते हो और आपकी कुछ मिस्टेक्स के कारण आपका एग्ज़ाम क्या हो जाता है, सही नहीं जाता है। तो यहाँ पर बहुत दुख होता है कि यार इतनी मेहनत करी है, अपनी एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँचे हैं, ठीक है? तो क्या मतलब ऐसी पढ़ाई का जब आप वहाँ पर सही नहीं कर पा रहे हो, ऐसे छोटे मोटे क्वेश्चन जो कि बहुत ही आसान होते हैं, मतलब बहुत दुख होता है यार। तो ऐसे ही मेरे साथ कुछ हुआ है कि यार ऐसे क्वेश्चन जो गलत हो गए, जो गलत नहीं होना था, वो क्वेश्चन यहाँ पर गलत हो गए, ठीक है? तो यहाँ पर मैं पूरा सब कुछ बताऊँगा कितने क्या नंबर बन रहे हैं मेरे, तो सभी कुछ आपको बताऊँगा कितने अटैम्प्ट करे, कितने गलत है, कितने सही है। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहना और वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है? और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाइयों को शेयर कर देना यार, ठीक है? तो फटाफट लाइक कर दो। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो मतलब यहाँ पर देखो ये रहा मेरा जो क्वेश्चन पेपर है इकतीस तारीख की सेकंड शिफ्ट का, ठीक है? और ये रही उसकी ओ एम आर जो मैंने यहाँ पर फिल कर दी है ताकि आपको यहाँ पर देख सके, ठीक है? थोड़ा मैंने यहाँ पर डार्क कर दिया है। तो ये रही मेरी ओ एम आर। यहाँ पर सभी कुछ मैंने कैलकुलेट कर लिया है कितना क्या मेरा बन सकता है, तो वो सभी कुछ मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा कितना क्या स्कोर हो रहा है। तो देखो यार पेपर की बात करूँ तो पेपर तो मैं ज़्यादा इजी भी नहीं बोल सकता हूँ और ज़्यादा कठिन भी नहीं बोल सकता हूँ, क्योंकि मॉडरेट लेवल का था। यहाँ पर जीके के क्वेश्चन की बात करें तो वो तो हर ही शिफ्ट में कुछ भी दे जा रहा था, तो यहाँ पर भी वैसे ही रहा। थोड़ा मेरे को हिंदी का लेवल थोड़ा अप रहा और मैथ के भी यहाँ से चार से पाँच क्वेश्चन, जो कि जिसमें एक क्वेश्चन तो बड़ा कैलकुलेटिव था जिसे मैंने स्किप कर दिया था, ठीक है। और एक आध दो क्वेश्चन भी मेरे को थोड़े मतलब जिसमें कॉन्सेप्ट मेरे को एकदम से लगा नहीं, लेकिन जब मैंने उसको बाद में देखा तो वहाँ पर मैं सॉल्व कर पा रहा था, लेकिन एग्जाम सेंटर पर सॉल्व नहीं कर पा रहा था, क्योंकि आपको पता है एग्जाम सेंटर पर कितना प्रेशर होता है। और साथ ही साथ मुझे टाइम का भी वहाँ पर थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, टाइम कम पड़ रहा था, ठीक है। और जो मैंने कहा था कि यार एक्यूरेसी वहाँ पर मेंटेन करूँगा, बट एक्यूरेसी मेंटेन नहीं हुई। मैंने कुल 140 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, जिस जिसमें 10 क्वेश्चन मैंने छोड़ दिए थे, ठीक है। और 140 में से मैंने 16 क्वेश्चन गलत किए हैं, समझ रहे हो, 16 क्वेश्चन गलत किए हैं और 124 सही किए हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ मैंने यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर लिख के रखा है, पूरा मैंने कैलकुलेट किया है, सभी मैं बार बार यहाँ पर बार बार चेक किया कि वाकई में क्या मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, क्योंकि यार मुझे फिर भी यहाँ पर संतुष्टि नहीं हुई है कि यार मेरे और आ सकते थे 5 से 10 नंबर का, मेरे को 5 से 10 या 8 से 10 मान के चलो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो मैं क्वेश्चन बताता हूँ जो मुझे गलत नहीं करना था। जैसे मैं यहाँ पर क्वेश्चन एक बताता हूँ तुमको, यहाँ पर है एक हिंदी का क्वेश्चन, देखो हिंदी का क्वेश्चन है जिसमें उसने पूछा था कि शास्त्र प्रवीण महाविद्यालय में पीताम्बर धारण करने आते हैं, तो इस वाक्य में तत्पुरुष समास कौन से पद में है। तो यहाँ पर देखो तत्पुरुष समास, मैंने बस यहाँ पर क्या देखा, तत्पुरुष नहीं देखकर समास देखा, क्योंकि ये लास्ट में था और मैं उस टाइम पर बहुत घबराहट में था और टाइम के अभाव में था, तो उस चक्कर में मैंने यहाँ पर सामासिक पद पूछ रहा होगा कि सामासिक पद कौन सा है इस वाक्य में, तो मैंने सीधा ए ऑप्शन देखा, उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं देखा कि यार सामासिक पद कौन सा है, बस पीताम्बर देखा, ठीक है। तो बस इसी कारण यहाँ पर गलती हो गई, जबकि यहाँ पर लगा था तत्पुरुष समास। तो ये मेरी बहुत बड़ी गलती है कि यार यहाँ पर जो तत्पुरुष समास के कारण यहाँ पर आंसर क्या होता, शास्त्र प्रवीण होता, ठीक है। तो ये मेरी मतलब बहुत बड़ी गलती हो गई कि यार जो क्वेश्चन मैं सही कर सकता था वो भी गलत हो गया। और यहाँ पर क्या हुआ, आप देख सकते हैं यहाँ पर विशिष्ट का विलोम पूछा गया था, उसका भी मैंने गलत लगाया, क्योंकि ये सब कुछ पढ़ा हुआ है फिर भी उसके बाद गलती, तो ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं होना था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने गद्यांश में एक शीर्षक में यहाँ पर गलती की, जबकि पता है कि पहली लाइन और अंतिम लाइन में से यहाँ पर शीर्षक निकाला जाता है, लेकिन उस टाइम पे माइंड बोल रहा था कि नहीं यार ये रहा होगा वो होगा, तो उस चक्कर में ऐसा आंसर लगा कर मैं आ गया और ये मेरी गलतियाँ हैं, ठीक है। तो अब जो भी है, ठीक है, तो बस तो ये ऐसे क्वेश्चन मैंने गलत किए हैं जो नहीं करने थे, ठीक है। और ये मुझे ऐसा लगता है कि ये सबकी सभी के साथ होता है, क्योंकि जब मैं लाइब्रेरी में अभी गया था तो एक भैया ने भी मुझे बताया कि यार मैंने भी वो हिंदी के पाँच छः से पाँच से छः क्वेश्चन गलत करके आया, ठीक है। उन्होंने पाँच से छः क्वेश्चन, जबकि वो सीजीएल की तैयारी करके आए हैं और उन्होंने उनके मार्क्स बताए थे UP POLICE में जो भी उन्होंने जोड़े हैं, तो वो बता रहे थे 145 के करीब बने हैं, ठीक है। तो उन्होंने हिंदी में पाँच से छः क्वेश्चन गलत करके आए, तो वो भी यही कह रहे थे यार वो गलत नहीं होने थे। तो ऐसे ही कुछ मेरे साथ भी हुआ, ठीक है। तो मैं इतना मतलब पढ़ाई तो करता नहीं हूँ, बट यहाँ पर मेरे आपको आपने जोड़ ही लिए होंगे, 124 सही हैं, 16 गलत हैं, तो 140 के समथिंग बन रहे हैं, ठीक है। जो कि मैंने अपने पिछले वीडियो डाली थी जो 25 तारीख की फर्स्ट शिफ्ट का मैंने जब मॉक दिया था, उसमें टेक्स्ट बुक पर मॉक दिया था, तो वहाँ पर मेरे भी 140 ही बन रहे थे। आपने देखा होगा वो वीडियो, तो आपको पता होगा कि यार वहाँ पे भी 140, सॉरी मैं यहाँ पर 240 यहाँ पर बन रहे हैं, 140 निकल रहा है, 240 बन रहे हैं 300 में से 140 सॉल्व किए हैं, तो यहाँ पर मेरे 16 गलत हुए और 124 सही हुए, तो 240 मार्क्स यहाँ पर बन रहे हैं काट पीट कर, ठीक है। अब देखते हैं फाइनल आंसर की में कितने मार्क्स बनते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ मेरे साथ, मैंने एक आध दो क्वेश्चन में मेरे हाथ थोड़ा सा गोला दो भरा गया जल्दबाजी के चक्कर में, थोड़ा सा भराया, फिर मैंने उसको सही सही वाले गोले में भर किया। तो ऐसे दो क्वेश्चन है, तो हो सकता है कि मेरे मार्क्स यहाँ पर चार से पाँच नंबर का कम हो जाए, 235 भी आ सकते हैं, ठीक है, 235 से 240 यहाँ पर हो सकते हैं मार्क्स, ठीक है। तो और यहाँ पर मैंने एक क्वेश्चन और गलत किया, जो कि जो आता है कि जैसे एक स्कूल में संख्या सदस्यों में चयन के लिए शर्तों पर विचार कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो चयन करना था कि वो पास होगा या चयनित होगा या नहीं, तो इसमें भी मैंने गलती कर दी। क्या पता यार कौन कैसा दिमाग चल रहा था, इसको भी मैंने गलत कर दिया। ये तो सही आना था, इसमें कुछ भी नहीं था, बस उसने थोड़ा घुमा दिया था मुझे ऑप्शन में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर शायद मैं इतना प्रेशर में था इस टाइम पे, क्योंकि ये आखिरी में मैंने अटैम्प्ट किया था और मेरे पास करीब पाँच तीन एक मिनट बचे होंगे, तो उस टाइम पे मैं अटैम्प्ट कर रहा था। तो यहाँ पर मेरे को प्रॉब्लम गई, मैं सोच ही नहीं पा रहा था, ऐसी कंडीशन हो गई थी मेरी। तो ये भी मेरा एक क्वेश्चन गलत नहीं होना था, बहुत आसान था, आंसर भी इसका नहीं आता कि उसका चयन नहीं होता, ठीक है। ऐसे ही मैं एक क्वेश्चन के और बताऊँगा तुमको, जो क्लॉक वाला था, जिसमें वो क्लॉक में रोटेट कर रहा था, जो कि मैंने पहली बार देखा था क्वेश्चन, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था इसको 90 डिग्री रोटेट करना है या फिर क्लॉक वाइज में। तो मैंने इसको 90 डिग्री में रोटेट कर दिया। बोलता है कि 12 बजे से 9 बजे तक, 9 बजे से 6 बजे तक और 6 बजे से 3 बजे तक चलता है एक व्यक्ति। तो अंततः उस व्यक्ति का मुँह किस दिशा में होगा? मैंने उसको 12 से 9 मैंने 90 डिग्री के डायरेक्शन में घुमा दिया, उस चक्कर में मेरा आंसर यहाँ पर गलत आ गया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन मैंने गलत किए, थोड़ा सा मैं थोड़ा सा और सोचता कि यार इसको एक बार और उस तरीके से किया जाए तो शायद हो सकता था। बट यार मेरे को टाइम का भी ऊपर घड़ी दिख रही थी कि यार टिक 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 टिक, तो वो माइंड में लगा था कि यार टाइम भी जा रहा है, तो फटाफट करते जा रहा था मैं, और जिस चक्कर मेरे यहाँ पर गलत हो गए जो गलत नहीं होने थे। तो दस एक नंबर मेरे यहाँ पर बढ़ जाते, पाँच एक क्वेश्चन यहाँ पर नहीं होते गलत, ठीक है। तो ये क्वेश्चन गलत नहीं होना था। जैसे एक यहाँ पर आया था किसी प्रकार खालिस्तान किसी प्रकार के टेक्स्ट संदेश या एसएमएस के माध्यम से फिशिंग कहलाता है, तो इसका आता है स्मिशिंग आता है, एसएमएस का स्मिशिंग आता था। यहाँ पर देखो वर्ड में ही छुपा था, बट यहाँ पर मैं उसको कैच नहीं कर पाया। तो ऐसा प्रॉब्लम होता है जब आप एग्ज़ाम सेंटर में बैठे हो, वहाँ पर एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है। तो ये तो मुझे पता चला कि यार मॉक में अलग होता है और यहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर में माइंड अलग होता है, माइंड वहाँ पर चलना बंद हो जाता है, ठीक है। तो अब चलो कट ऑफ की बात कर लेते हैं कि यार कट ऑफ कितनी जाएगी। आपको पूरा स्कोर बता दिया कि मेरे तो इतने बन रहे हैं, ठीक है। आप भी नीचे कमेंट में बताइए कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, कौन सी कैटेगरी से है। मैं ओबीसी से बिलोंग करता हूँ, एमपी से हूँ, तो वहाँ पर जनरल में काउंट होऊंगा, तो जनरल से वहाँ पर फाइट कर रहा हूँ। तो आप बताइए कि मेरा सिलेक्शन हो सकता है या नहीं, मतलब फिज़िकल में नाम आ सकता है या नहीं, ठीक है। सिलेक्शन के लिए तो अभी फिज़िकल भी बाकी है, तो फिज़िकल इतना ठीक नहीं है, क्योंकि यार मैं तुमको बता दूं कि मेरे छः से सात एग्ज़ाम ऐसे निकले हैं जिनमें फिज़िकल था, और उन फिज़िकल के कारण ही मैं आज यहाँ पर बैठा हूँ और अभी भी एग्ज़ाम दे रहा हूँ, ठीक है। तो क्योंकि मेरा फिज़िकल इतना अच्छा नहीं है, मैं और पढ़ने में भी इतना अच्छा नहीं हूँ कि सीजीएल वगैरह टारगेट करूँ, ठीक है। जहाँ इंग्लिश आती है वहाँ मैं फ़ाइट नहीं कर पाता हूँ। तो यहाँ पर देखो जितने भी बाकी, जैसे मैंने कोस्ट गार्ड का एग्ज़ाम निकाला हूँ, एन टी पी सी का निकाला था और रेलवे ग्रुप डी का निकाला था, मेरिट आउट हो गया था। कोस्ट गार्ड में मेरे से एग्ज़ाम निकला बट रनिंग नहीं निकाल पाई। और फिर उसके बाद सी I S F का निकला, सी आर पी एफ का निकला, एस सी एम का, जिसमें टाइपिंग में आउट हो गया मैं, ठीक है। और बात करें अभी जी डी में निकला था, उसमें मैं रनिंग में बाहर हो गया था। इस बार का जी डी निकला है तो अभी रनिंग कर रहा हूँ। एम पी पुलिस में भी नाम है, अभी चौबीस अक्टूबर को एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। जिन जिन भाइयों का भी होगा वो नीचे कमेंट करने के बताना कि कौन सा ग्राउंड मिला है। मुझे तो अभी जबलपुर मिला है, यदि हो सकता है तो आप जबलपुर में मिल सकते हो यार, चौबीस तारीख को, चौबीस अक्टूबर, ठीक है। आ, तो आप भी नीचे बताना आपके कितने मार्क्स कैलकुलेट हो रहे हैं। मेरे तो बहुत कम बन रहे हैं, इसलिए मैं यहाँ पर अदर एग्ज़ाम भी दे रहा हूँ ताकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हो जाए। तो अभी मैं आपको बता दूँ कि एमपी पुलिस में भी नाम आया है तो फिज़िकल इतना है नहीं, इस चक्कर में UP POLICE में UP POLICE भी दिया हूँ और जीडी में मेरे मार्क्स बन रहे हैं, वो भी मैं आपको बता दूँगा बाद में, ठीक है। उस पर हम अलग बात कर लेंगे कि यार जीडी में कितना क्या स्कोर हो रहा है, कितनी क्या कट ऑफ जाएँगी। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे कितने 133 से 143 मार्क्स हो गए हैं, ठीक है, क्योंकि एक्यूरेसी वहाँ पर मैंने अच्छी रखी थी इस चक्कर में। बट यार मुझे वहाँ पे भी थोड़ा डाउट है क्योंकि ये थोड़ा हाइट का इशू है, पॉइंट से वो बाहर कर देते हैं और पॉइंट में ही मेरी हाइट है, ठीक है। तो उस चक्कर में मुझे वहाँ पे भी इतनी वो नहीं है कि यार मेरा वहाँ सिलेक्शन हो जाएगा। इस चक्कर में मैं अभी भी एग्ज़ाम की तैयारी में लगा हूँ और लगा रहूँगा, ठीक है, क्योंकि अभी मुझे श्योरिटी नहीं है कि मेरा इसमें हो जाएगा उसमें हो जाएगा, ठीक है। तो उसके साथ ही अभी रेलवे वगैरह के भी फॉर्म भरे हैं तो उनकी भी तैयारी करनी है, ठीक है। आपने किस किस एग्ज़ाम के फॉर्म भरे हैं वो नीचे कमेंट में बताना और आपकी तैयारी कैसी है ये भी मुझे बताना। तो पहले तो आप अपने UP POLICE के मार्क्स नीचे कमेंट में करो कि यार कितने कितने आपके मार्क्स बन रहे हैं, या मैं आपको पोल भेज दूँगा, पोल डाल दूँगा चैनल पे, वहाँ आप मुझे वहाँ आप वोट कर सकते हो कि इतने के बीच इतने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। तो आ, बात कर लेते हैं यार कट ऑफ के बारे में। मैं थोड़ा पॉइंट से भटक गया, तो कट ऑफ के बारे में बात करें कि कट ऑफ कितनी जाएगी। मुझे ऐसा लगता है यार, मैंने दो तीन भाइयों के पूछे यहाँ पर लाइब्रेरी में, तो एक भाई ने 245 बताया, एक भाई ने 240 बताया, जो कि सीजीएल की तैयारी करने वाले हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो सीजीएल वगैरह की तैयारी जो कर रहे हैं, एसएससी की कर रहे हैं, ये लोगों ने क्या है, मुझे ऐसा लग रहा है ये लोग कट ऑफ बढ़ा देंगे, ठीक है। जैसे एसएससी जीडी में हुआ, एसएससी जीडी भी इन्हीं लोगों के कारण बढ़ी है, आप देखना। जैसे एसएससी जीडी में कोई बता नहीं पाया था कि इतनी कट ऑफ जाएगी, वैसे ही यहाँ पर होगा, किसी की कट ऑफ यहाँ पर जो बता रहे हैं ये सभी मेरे को ऐसा लगता है गलत निकलेगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका कारण है कि यहाँ पर जो है लोग सब बता रहे हैं अपने अपने हिसाबों से कि इतनी जाएगी उतनी जाएगी, बट मुझे ऐसा लगता है कि यार शायद देखो मैं भी यहाँ पर अनुमान ही बता सकता हूँ कि शायद 200 से 210 एससी वालों की जाए, 210 से 220 एसटी वालों की जाए, वो 220 से 230 ओबीसी वालों की जाए, ऐसा मैं अनुमान में कह सकता हूँ यार, अपन लगा सकते हैं। बाकी मैं बात बताऊँ तो आपको कट ऑफ के बारे में सोचना ही नहीं चाहिए, अपने आने वाले एग्जामों की तैयारी में लगने जाना चाहिए और ये अपने फिजिकल पर ध्यान देना चाहिए। फिजिकल तो आपको करना चाहिए यार स्टार्ट। जैसे कि मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर फिजिकल में मोस्ट ऑफ दी स्टूडेंट क्या है, पहले से ही तैयारी कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि कुछ का एसएससी जीडी में और एमपी पुलिस में, ठीक है, तो क्योंकि यूपी वाले भी एमपी पुलिस का एग्ज़ाम दिए हैं तो वो भी तैयारी कर रहे हैं बराबर, तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर आप ये मत सोचो कि कोई फिजिकल की तैयारी नहीं कर रहा है। यदि आपके 180 भी है, 150 भी है, तो आप यहाँ पर तैयारी फिजिकल की स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, इसमें कोई नुकसान नहीं है। तो मैं आपको सही बताऊँ तो आप कट ऑफ के बारे में बिल्कुल मत सोचिए, जो होगा वो देखा जाएगा, ठीक है। बाकी एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए, ठीक है। आ, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर देना भाई।